हेलो फ्रेंज बेलकम टू माई योट्यूब चैनल में मेरा नाम है मोहित और ये हैं मेरे बाई मनोज आज हम आपके लिए एक एडवेंचर फूर वीडियो लेके आए हैं गाईस इस टाइम मैं हूँ दोलादार रेंज की खुबसूरत पहाडियों के बीच में और इन खुबसूरत पहाडियों में बहुत ही ब्यूटिफूल सिटी है जिसका नाम है दर्मशाला और यहां पर बहुत ही जादा टूरिस्ट प्लेसीज है और यहां पर बहुत ही अडवेंचर फूर प्लेसीज है तो उनी में से आज एक टूरिस्ट प्लेसीज में आपको मैं लेके चलूँगा तो गाइज यह धरमशाला से 9 किलोमेटर दूर खन्यारा में है और यहाँ पर पैराग्लाइडिंग भी करी जाती है और यहाँ पर एक बहुती प्राचीन टेंपल है जिसका नाम है इंदुरुनाग टेंपल और इसके लावा एक और व्यूटिफूल प्लेस है यहाँ पर जिसके बारे में बहुती कम टूरिस्ट जानते हैं तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा नहीं सीधा दिखाऊंगा इसलिए वीडियो में मेरे साल आज तक बने रहें सो कम ओन लेस्ट पो बिजमी गाइज अझाल आज टिस्ट करो भानस ढारे में में आज एपे खिमान है लोगा है लोगा है झाल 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 तो गाई जैसा कि आपने देखा यह प्लेस पेरागलाइडिंग के लिए बहुती फेमेस है और आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं दरमशाला की खूब सूरत पहाड़ियों को तो गाई यहां से पेरागलाइडिंग की जाती है और यहां पर पेरागलाइडिंग 2011 से होई थी और यहां पर 15-20 मिनिट की राइड होती है निचे दरमशाला तक और यहां पर सबसे बेस्ट मन्थ जो है पेरागलाइडिंग के लिए वह एक्टूबर और नवंबर मन्थ तो गाई अगर आप पेरागलाइडिंग का शोंक रखते हैं और ट्रेस्ट रखते हैं तो अग्टूबर नवंबर मन्थ में जरूर आए और यहां पर पर प्राइडिंग करें तो गाईस हम पहुंच गये हैं उस बहुत ही प्राचिन टैंपल में तो अभी इसके बारे मैं आपको दिखाओंगा पहले उसके बाद आपको इसके बारे में आपको इसकी हिस्ट्री कर दो argument करेंगा ऑपको बारे में इसके बारे में आपको ओदाने का रहिए यहां वे बारे मैं आपको इसके बारे में आपको प्राइडिंगा बारे माईस झाल झाल तो फ्रेंच जैसा कि आपने अभी देखा इंदुरुनाग टेंपल को तो फ्रेंच जितना पुराना और प्राचीन और खूबसूरत ये मंदिर है उतना ही खूबसूरत इसका इतिहास है ये खन्यारा के चोहला गाउं में स्थित है और यहां के पुजारी और स्थानिय गाउ वालों का ये मानना है कि यहां पर एक बान के पेड़ के नीचे इंदुरुनाग के पैरों के निशान मिले थे और यहां पर एक चंबा का राजा भी आया हुआ था जिसके अगर कोई भी संतार नहीं होती थी तो उसको पकुगान इंदुरुनाग ने अपने सपने में आकर दर्शन दिये थे और उसने जो उसको सपने में जो जगा दिखी थी वहीं पर आकर उसने यहां पर आकर पूजा करी और उसके एक साल बाद राजा के गर में उसको कुत्तर प्राप्ती हुई और उसके बार राजा अपनी पूरी फैमली के साथ यहां टेंपल में आया और उ तो गाइस जैसे कि वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि मैं इसके लाब आपको एक और इंट्रेस्टिंग प्लेस पे लेकर चलूंगा तो अभी आपको मैं वहां पर लेकर चलूंगा वह बहुत ही अडवेंचर फूल प्लेस है उसका मैं आपको रोड का और गाइस मंदे का और वहां के व्यू का सब कुछ तिखाऊंगा तो गाइस कमाओं लैस गोगिज मी तो गाइस जैसे कि आपने देखा हैं दूना टेंपल तो उसके साथ ही यह रोड है जो उस प्लेस के लिए जाता है तो अभी मैं उसी रोड को जाऊंगा और आपको वहा झाल जैसे के वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि मैं आपको एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग और ब्यूटिफूल प्लेस पे लेकर चलूंगा तो गाइस मैं वहां पर पहुंच चुका हूँ और इस प्लेस का नाम है बंगोटू और यह इंद्रुनाक से तीन किलो मीटर उपर है और अभी पर यहां पर एक माता का मंदीर है जहां पर 15 से 20 मिट की ट्रैकिंग है तो भी मैं आपको वहां लेकर चलूंगा अपने साथ सो कम दूरिश्ट को देखते हुए तो अगर आप यहां पर आते हैं और ना इस्टे करना चाहते हैं तो आप यहां पर रुख सकते हैं अगर आपको ट्रैकिंग का शोख है तो आपके लिए बहुत ही बेस्ट है यह प्लेस अगर आपको अगर आपको अगर आपको बात करेंगे तो इस मंदिर को ट्ले वाली माता के नम से जाना जाता है और अब इसी मंदिर के हम चाहरे में हम डीपली जानने के लिए इस मंदिर के पजारी से बात करेंगे तो घजां के मंदिर के पुजारी से बात करतें किस नम से जान जात यहां एक दिल्ले वाली माता इतले बैटर होता है यह तो गर्मी में जैसे अपरेल, माई, जून, यह तीन तीन चार में नहीं है और जनुबरी फरवरी में तो बरफ पड़ती है अब तो कम पड़ रही है आते है वैसे लोग तो काफी आते है कई आप तो बरफ देखने आ रहे हैं मंदल में भी दर्सों माता की मुझ मिली प्याлосьnya मेरी में पड़ती है यह जाती है जैसे है जाती है यहाँ पिर गजाते है तो मंदल कभेखुछ पता नियुकर काईफ इसको सब कोच और पूछ करते पूंज करते तीन तो सब मिलके आप जैसे हो कभी योगदानरा सब कर दो यह हम भी चाहते हैं कि जैसे कुछ एक जगह हैं जिनके बारे में टुरिस्ट नहीं जानते हैं इतना तो वह जाने और आए और यहां की खुबसूरती गाया मजाले और इस मंदर के बारे में जाने और यह हिस्टोरिकल प्राची ओन्धोगाउं इसको बहुत हैं देना जोटे जब अच्होटे थे तब भी यह पूजा करते हैं अच्छा मैं लोगों की उते जैसे यह पहले किया होता था पहले के डेड़े बकरियां बगएरा बगारा बसू बगएरा उते थे तो यही महनत करते थे कर दो करने लगा, फुर्णाए हो जाए। झालो च्वड झालो जोक हो जाते हूं है। कई साल रुप पुरानी तो इस को ही या टीर्ट हाट जाए। कि थीजिए अप खुड़गे दोत म хочет बना भाट हत्का है क्टिए। यहीं के लोग जानते थे अब तो इसको हो गई तीन चार साल उगे यह आप जून में ठारा जून को इसकी स्थापना हुई थी थी तो अब पंदरा से और ठारा तक ही अप्रोग्राम होते जून में इस बार तो खयर इसके लोगडॉन की वज़ास से काफी पूजा हुई इसायरा हुई जून में पंदरा से लेकर अठारा तक है काफी जहादा है काफी जादा पूजा पार थी होता है पिर पंडारा हुटा थी हैं बड़ा उटका हुद अच्छ रिजादा शाम को पर रहे जागरन होता है हमारा पिछली बार नौला था-एप बार नौला था पंदरा से ठारा तक वैसे तीन दिन आ सकते हैं आप चलो रहो यहां बड़ा अच्छा मला अनांद मेलता है यहां की जो हुआ है ना अगर आप हवाई लेते हैं तो वह अपने स्रीर के लिए का चलो नेक्स्ट हम पंदरा से ठारा जून के वीच में जरूर आएंगे और यहां करेंगे नेक्स्ट वीडियो में तो ठीक है गाई जैसे कि आपने अभी बात करी मंदी के पुझारी से तो इस टेम्पल के बारे में बताया तो आपको वीडियो कैसी लगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमको कमेंट करके सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे बैल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएं हम ऐसी ही निव वीडियो के साथ निव प्लेस में आप से जल्द ही मिलेंगे तब तक के लिए हमारा वेट करें तब तक के लिए गाइस वाइ बड़ बाए टेक्याइ